हेलो बच्चों तो हम लोग पढ़ रहे थे Geography के चैप्टर वन के बारे में। तो लास्ट क्लास में हम लोग देखे थे, लास्ट वीडियो में आप लोग देखे होंगे सारे ही प्लैनेट्स के बारे में। टोटल एट प्लैनेट्स हैं और हर एक प्लैनेट की क्या खूबी है और हर एक प्लैनेट कैसा है, क्या उसको कहते हैं ना, ये सब हम लोग देख चुके हैं। आज हम लोग स्पेसिफिकली पहले जानेंगे अर्थ के बारे में कि अर्थ में ऐसी क्या खास बात है। तो अगर अर्थ की बात करें तो अर्थ हमारे सोलर सिस्टम में पोजीशन के हिसाब से कौन से पोजीशन पे आता है, थर्ड नंबर पे। आप लोग देखेंगे तो मर्क्यूरी है, फिर वेनस है और उसके बाद हमारा अर्थ है, है ना। तो सन से दूरी के मामले में हम लोग थर्ड पोजीशन पे आते हैं और सन से हम लोग कितनी दूर हैं तो 149.6 मिलियन किलोमीटर है ना। ये डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन सन के माध्यम से, सन के नज़रिए से अगर आप देखते हैं तो ये डिस्टेंस क्या है, परफेक्ट है। न सन से हम लोग काफ़ी ज़्यादा दूर हैं और न काफ़ी ज़्यादा करीब हैं। इसके वजह से यहाँ पर जो है वो क्या जीवन संभव हो पाता है, ठीक है। आ, हम लोग इस पर अगर साथ ही अगर धरती की बात करें तो धरती क्या होता है, दो रोटेशन, दो मूवमेंट करता है। एक होता है रोटेशन और एक होता है रिवॉल्यूशन। रोटेशन के बारे में हमने आपको बताया था कि रोटेशन मतलब क्या होता है, अपने ही एक्सिस पे गोल गोल घूमना, और रिवॉल्यूशन मतलब सन का चक्कर लगाना, सन के आसपास एक बार घूमना। तो ये जो रिवॉल्यूशन का समय है इसमें हम लोगों को कितना दिन लगता है, 365 डेज़ एंड वन बाई फोर, यानी पॉइंट टू सिक्स यहाँ पे लिखा हुआ है, यानी कि वन बाई फोर डे, यानी कि हमारा तकरीबन छः घंटे के आसपास, है ना। तो तीन सौ पैंसठ दिन और छः घंटे का समय लगता है, तब जाकर एक बार हम पूरे सन का चक्कर लगा पाते हैं। साथ ही अगर धरती की बात करें तो साइज़ के मामले में आपको पता है जुपिटर जो है वो सबसे ज़्यादा बड़ा प्लैनेट है, है ना। और हम लोग साइज़ के मामले में धरती फिफ्थ पोजीशन पे आती है, ठीक है। अगर धरती की बात करें तो धरती सबसे ज़्यादा खास क्यों है, तो पहली खास बात क्या है धरती पे कि धरती ही एक ऐसा ग्रह है हमारे पूरे सोलर सिस्टम में जिस पे पानी जो है वो क्या है, मौजूद है। यानी इंसानों के जीवन के लिए आप जानते ही हैं कि पानी कितना ज़्यादा महत्वपूर्ण है, कितना ज़्यादा ज़रूरी है। और धरती एक ऐसा प्लैनेट है पूरे सोलर सिस्टम में जिस पे पानी मौजूद है। ये बात धरती को यूनिक बनाती है, ख़ास बनाती है, ठीक है। दूसरा चीज़ क्या है, धरती का डिस्टेंस न सन से ज़्यादा दूर है। अगर ज़्यादा दूर होते हैं यहाँ से तो सूरज की रोशनी नहीं पहुँच पाती, तो प्लैनेट बहुत ठंडा होता, रह नहीं पाते। आ, थोड़ा और नज़दीक होते तो सूरज की रोशनी ज़्यादा तेज़ होती, काफ़ी गर्म होते, वहाँ रह नहीं पाते। लेकिन जो धरती है उसका तुम्हारा जो डिस्टेंस है वो काफ़ी बढ़िया है। साथ ही इसका एटमॉस्फेयर, यहाँ पर जो है वो क्या, जो ऑक्सीजन है और हमारा कार्बन डाइऑक्साइड है और अलग-अलग टाइप के जो तुम्हारे गैसेस मौजूद हैं वो जो है वो क्या धरती के टेम्परेचर को भी मेंटेन रखते हैं। इसके अलावा अगर धरती की अगर बात करें तो जितना भी आ, हम लोग वाटर साइकिल है, जो वर्षा हो रही है या बादल बन रहा है, ये जो भी चीज़ें देख रहे हैं, ये हम हमारे जीवन को धरती पर और ज़्यादा आसान जो है वो क्या है बना देती है और रहने लायक बना देती है, ठीक है।
इसके बाद हम लोग को जानना है सैटेलाइट्स के बारे में। तो अगर सैटेलाइट्स की बात करें तो सैटेलाइट्स क्या होता है? सैटेलाइट छोटा सेलेस्टियल बॉडीज़ होता है। हम लोग पिछले वीडियो में देखे थे सेलेस्टियल बॉडीज़ उन बॉडीज़ को कहते हैं जो आसमान में हो, है ना। तो सैटेलाइट्स छोटे छोटे सेलेस्टियल बॉडीज़ होते हैं जो किसी भी प्लैनेट का गोल गोल चक्कर लगाएं, जैसे सारे प्लैनेट्स किसका चक्कर लगाते हैं? सन का, ठीक है। तो हमारा जो सैटेलाइट्स है वो जो है वो क्या है, जब प्लैनेट्स का चक्कर लगाता है तो उसको हम लोग सैटेलाइट कहते हैं। धरती का चक्कर कौन लगा रहा है? तो धरती का चक्कर मून लगा रहा है, यानी कि धरती जैसे सूरज का चक्कर लगा रही है वैसे ही मून धरती का चक्कर लगा रहा है। तो धरती के लिए सैटेलाइट कौन है? मून है, ठीक है। आ, साथ ही अगर सैटेलाइट की बात करें तो सैटेलाइट कुछ क्या होते हैं, आर्टिफिशियल भी होते हैं, यानी कुछ ऐसे सैटेलाइट्स हैं जो हम लोगों ने बनाया है और वो क्या कर रहे हैं, धरती का गोल गोल चक्कर लगा रहे हैं, ठीक है। ये जो सैटेलाइट्स हैं, ये आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स जो होते हैं, ये हम लोग को टेलीविज़न और तुम्हारा न्यूज़ है, कोई भी हम लोग का वेदर फोरकास्टिंग है, ये सब कुछ जानने में सहायता करते हैं। साथ ही हमारे धरती की तस्वीर, हमारे अंतरिक्ष की तस्वीर भी हम लोग सैटेलाइट के माध्यम से ही प्राप्त करते हैं। और साथ ही एक और सैटेलाइट की खूबी क्या है कि जितना भी आप इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं या मोबाइल फ़ोन्स, जितना भी नेटवर्किंग का काम है, वो सारा काम भी किस कारण से हो रहा है, सैटेलाइट्स के कारण ही हो रहा है, ठीक है। आ, साथ ही अगर ये तो हम लोग का हो गया नेचुरल सैटेलाइट और आर्टिफिशियल सैटेलाइट में जो हम लोग सैटेलाइट बनाए हैं वो सब क्या हो गया, आर्टिफिशियल सैटेलाइट। नेचुरल सैटेलाइट में जैसे अभी हमने आपको बताया मून के बारे में, तो हमारे धरती के लिए नेचुरल सैटेलाइट कौन है, हमारा मून। तो मून की अगर बात करें तो मून धरती का एक ऐसा सैटेलाइट है जो कि धरती के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। ये धरती से कितनी दूरी पे है, तो तीन लाख चौरासी हज़ार किलोमीटर धरती से ये क्या है, दूर है। और इसका साइज़ धरती के वन फोर्थ के बराबर है, यानी कि एक चौथाई हिस्सा जितना धरती होगा वो जो है वो क्या इसका साइज़ है, ठीक है। और जैसे हम लोग जो है वो क्या है, सन का चक्कर तीन सौ पैंसठ दिन में लगाते हैं, वैसे ही मून हमारे धरती का चक्कर लगाता है और कितना समय लगता है उसको, ट्वेंटी सेवन डेज़, ठीक है। आ, साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा इस पर्सन के बारे में, ये देखिए यहाँ पर तस्वीर दी गई है, इनका नाम क्या है, इनका नाम राकेश शर्मा है और ये पहले भारतीय थे जो स्पेस में यानी अंतरिक्ष में गए थे। और इन्होंने आठ दिन तक अंतरिक्ष में जो है क्या समय बिताया था अपने स्पेसशिप पे, है ना, सैटेलाइट पे, जो हम लोग आर्टिफिशियल वाले हैं, है ना, और रॉकेट पे। और इनके साथ दो सोवियत कॉस्मोनॉट्स और थे, दो दो लोग और थे, है ना। और ये जो तुम्हारे राकेश शर्मा है, ये पहले भारतीय थे जो कि स्पेस में गए थे। ये हमारे धरती के, हमारे भारत के लिए काफ़ी गर्व की बात है, ठीक है। तो जैसा कि मैं आपको मून के बारे में बता रहे थे कि मून धरती का चक्कर लगाता है, तो देखिए यहाँ तस्वीर में दी गई है कि कैसे मून जो है वो क्या धरती का चक्कर लगाता है। तो अगर मून की बात करें तो मून पर जीवन क्या है, बिल्कुल भी संभव नहीं है। वहाँ पर ना हवा है, ना पानी है, ना वहाँ पे साउंड ट्रैवल कर सकता है, ना वहाँ पे पेड़ पौधे हैं, कोई भी चीज़ मौजूद नहीं है मून के सरफेस पे। सिर्फ बड़े बड़े गड्ढे हैं और दूर दूर तक जो है वो क्या है, सिर्फ तुम्हारा सपाट ज़मीन है जिस पर न रहने लायक मिट्टी और न कोई जो है वो क्या है लाइफ सपोर्टिंग सब्सटेंस है। मून की अगर बात करें तो मून जो है वो क्या उनके पास अपना लाइट नहीं है। मून के सरफेस पे जब सूर्य की रोशनी पड़ती है तब जाकर मून जो है शाइन करता है और तब हम लोग मून को देख पाते हैं, ठीक है। तो जो हिस्सा मून का ऐसा है जो धरती के सामने, वो सूरज के सामने होता है, जिस पर लाइट पड़ रही हो, हम लोगों को उतना ही हिस्सा जो है वो क्या है नज़र आता है। इसीलिए मून का शेप हम लोग अलग-अलग समय पे अलग-अलग जो है वो क्या है देख पाते हैं। जैसे मान लीजिए मून है तो मून के आधे हिस्से पे ही रोशनी पड़ रहा है, यानी कि सूरज जो है उसकी रोशनी मून के आधे हिस्से पे ही पड़ रही है। तो हमारे लोकेशन से, यानी कि हम जहाँ से देख रहे हैं वहाँ से जितना दूर हमको मून नज़र आएगा उतना ही हम लोगों को जो है वो क्या है, जो लाइट वाला सरफेस है, जितना दूर लाइट गिर रहा है उतना दूर ही नज़र आएगा। और अगर मान लीजिए लाइट पूरे मून पे नहीं गिर रही है तो हम लोगों को मून पूरा नज़र नहीं आएगा, है ना। तो इसीलिए हम लोग को जो है वो क्या है मून अलग-अलग जो है वो क्या पोजीशन में अलग-अलग जो है वो क्या तुम्हारे मात्रा में नज़र आता है। कभी ज़्यादा नज़र आता है, कभी आधा नज़र आता है, कभी बहुत छोटा नज़र आता है, कभी पूरा नज़र आता है। तो ये मून के पोजीशन के ऊपर डिपेंड करता है कि वो किस पोजीशन पे है और हम किस पोजीशन पे है और उसके कितने हिस्से पे सूर्य की रोशनी गिरती है, ठीक है। तो ये जो अलग-अलग मून का हम लोग पोजीशन देख पाते हैं, इसको इंग्लिश में हम लोग क्या कहते हैं, फेजेज़ ऑफ the moon, है ना। मून का अलग-अलग फेज़ हम लोग देख पाते हैं, ठीक है। तो मून हमारे धरती का चक्कर सत्ताईस दिनों में एक बार पूरा लगा लेता है, तब जाकर मून का तुम्हारा जो है पूरा चक्कर पूरा होता है और हम लोगों को महीने में एक दो बार जो है वो क्या है फुल मून और फिर न्यू मून जो है वो क्या है देखने को मिलता है, ठीक है। ये मून जो है वो क्या काफ़ी ज़्यादा हमारे धरती के लिए ज़रूरी है। तो आप लोग क्या करेंगे, एक बार इस वीडियो को अच्छे से देखिए और इनकेस कोई सवाल आता है, कोई समस्या आती है तो आप बेझिझक हमसे इस पर सवाल कर सकते हैं।